हेलो फ्रेंड बल्कम वैक तो माई चैनल और मैं हूँ नीता और आपके अपने चैनल इशिताज क्रेटिव कर्णर पर आप सभी का स्वागत है तो आज चलिए चलते हैं अपने किचिन की तरफ और बनाते हैं कुछ नया आज हमने आपके साथ एक ब्रेकफार्स सेयर किया है ज यदि आप इसको चाहे तो शाम के स्नैक्स में या सुबह मॉर्निंग में इसको ब्रेकफास्ट में किसी भी टाइम पे लेंगे तो ये काफी मज़ेदार लगेगा तो ये हमने बनाई है मटर, आलू और गोबी की घुंगरी तो इसमें जादा जो इंग्रीडेंट हैं वो य साथ में डाला है हिंग तो इस तरह से बस ये हिंग डालके और इसके बाद जो आलू गोबी और मटर है तो उसको आप इसमें डाल दीजें तो ये बनने में काफी आसान है बहुत जल्दी बन जाता है और खाने में उतना ही ये टेस्टी भी है और ठंड में आलू मटर गोब और मटर डालने के बाद इसको कम चेकम 2 मिनिट हाई फ्लेम पे इसको इस तरह से फ्राई कर लेंगे, फ्राई करने के बाद इसमें फिर डालेंगे नमक, थोड़ा सा ही नमक डालना है, जिसमें की सबजेयां जो पक जाएं, क्योंकि हमने जो नमक है तो वो चटनी में भी डाल हुगा है इसलिए बिल्कुल थोड़ा सा नमक डालना है इधा पर हमने सेंदे नमक का यूज किया है इसलिए थोड़ा सा सेंदे नमक हलका सा हमने जादा डाला है इसको हम फ्राइ कर देंगे इस तरह से और इसको हम ढख के फिर इसको पका लेंगे जिसमें की जो आलू मतर गो तो इसको अच्छे से एक फाइन पेस्ट तयार कर लेंगे तो और फ्रेश जो हरी धनिया है तो इसका जो टेस्ट है तो काफी अच्छा आता है इससे कोई भी चीज़ नहीं डालना है सिर्फ नमक और हरी मिर्च डालिए और बस जब आलू गोबी मतर पक जाए तो इसमें आप हरी धनिया क्या जो पेस्ट बनाया है तो इसको आपको डालना है और बस एक मिनिट इसको इस तरह से मिक्स कर देना है और इसको उतार लेना है तो देखिए कितने जटपट से जल्दी से तयार होके एक मज़ेदार जाएके दार सा आपका ब्रेकफास्ट जो है तो वो तयार हो गया है तो चलिए अब बताना आपको है कि आज का हमारा वीडियो आपको कैसा लगा अच्छा लगा हूँ तो लाइक कमेंट शेर और सबिस्क्राइब करिएगा बेल बटन प्रेस करना बिलकुल ना भूलिएगा थैंक यू फिर मिलते हैं को नई इंट्रेस्टिंग वीडियो में